नमस्कार बच्चों, मैं Vikram singh. अब होगा नई क्लास, नया चैप्टर। क्लास ट्वेल्थ में आ गए हैं और क्लास ट्वेल्थ को बेहतर बनाना है और साथ में आपके नीट और जेई के एग्जाम को भी बेहतर बनाना है। यह भी देखिए कि क्लास इलेवेंथ कितना रहा, कैसा रहा, यह भी देखना है। और साथ में बच्चों आपको कुछ स्पेशल गिफ्ट देना भी है हमें, तो आपके लिए हम स्पेशल टेस्ट भी लेके आए हैं। लेकिन ये जो टेस्ट होने वाला है वो आने वाले शनिवार को रात को आठ बजे होगा, यानी शनिवार शाम को आठ बजे होगा। सभी बच्चे, जितने भी बच्चे मेरे पास मेरे क्लास में आते हैं, चाहे ट्वेल्थ के हों, चाहे इलेवेंथ के हों, चाहे आप हों या आपके दोस्त हों, सबको बता दीजिएगा एक कंपटीशन होने वाली है शनिवार को कि केमिस्ट्री में ऐसे क्वेश्चन लेके आऊंगा जो स्पेशल टेस्ट होगा, एक स्पेशल लिंक होगा और उसमें जो बच्चा जीतेगा, जो बच्चा विन करेगा, जो जीतेगा, उनको देंगे एक स्पेशल गिफ्ट। तो भाई ये भी होने वाला है आपकी क्लास में। मतलब ये ये साल जो है आपके लिए इंटरेस्टिंग भी होने वाला है, पढ़ाई भी होने वाला है, मनोरंजन भी होने वाला है और बेहतर होने वाला है। बेहतर रिजल्ट वाली क्लास आपको देने वाला हूं मैं। तो बच्चों इस बात को ध्यान रखो कि मेरे साथ आप बने रहो। आज की क्लास में मैं लेने वाला हूं चैप्टर टू विद्युत रसायन, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्या है इसके बारे में हम पूरी बात करेंगे, लेकिन आपको रेगुलर हमारे साथ टेस्ट में रहना है, ये ध्यान रखिएगा। ये क्लास होने के बाद भी टेस्ट होगा, ये टेस्ट अलग है, यानी रोज जो टेस्ट होता है वो अलग है। एक टेस्ट ऐसा भी होगा जो सारे बच्चे दिला सकते हैं, क्लास इलेवेंथ वाले भी बच्चे भी दिला सकते हैं, ट्वेल्थ वाले भी बच्चे दिला सकते हैं, जो नीट और जेई के एग्जाम दिला रहे हैं वो भी बच्चे दिला सकते हैं। रहिएगा, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को लेके आइएगा, क्योंकि जब तक सात आठ सौ बच्चे नहीं रहेंगे उस टेस्ट में तब तक टेस्ट दिलाने में कोई मजा नहीं आएगा और आपके जीतने में भी मजा नहीं आएगा। यानी हम ये समझें कि आपको हरा कौन रहा है, आप आप में से कौन जीत रहा है, सब सबको पछाड़ के कौन सेलेक्ट हो रहा है, ये वाली बात होती है। और ऐसे स्थिति में फिर देखिएगा कि आप एक विनर बन के आएंगे और आपको एक स्पेशल गिफ्ट भी देंगे। आप समझ सकते हैं, शनिवार का बिल्कुल वेट कीजिएगा। लेकिन हाँ, आज है विद्युत रसायन। विद्युत रसायन का मतलब समझ जाएगा, विद्युत और रसायन, इसके बारे में डिटेल जानकारी देने वाला हूं। बस देखिएगा, विद्युत और रसायन यानी विद्युत का रसायन के साथ संबंध का अध्ययन किया जाता है। रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत विद्युत और रसायन के मध्य अंतर संबंध का अध्ययन किया जाएगा। तो इनके बारे में हम बात करेंगे। बहुत आसान है, बहुत मजेदार है, आज पूरी क्लास तक बने रहिए। देखो बेटा, अगर किसी चैप्टर में अगर आप शुरू से अंत तक टिके नहीं रहोगे तो आप कभी भी किसी चीज को सीख नहीं पाओगे। मैं चाहता हूं कि आप सीखो और आप भी चाहते हैं कि आप कुछ अच्छा कर लो। इस साल रिजल्ट बहुत सुंदर आने वाला है, बहुत बढ़िया आने वाला है, बस हमारे साथ बने रहिए विद्युत रसायन में। चलिए, दो शब्द हैं इसमें, विद्युत और रसायन। शब्द पे ध्यान दीजिएगा, कितना आसान है, विद्युत रसायन।
दो शब्दों से बना है, एक विद्युत और एक रसायन। विद्युत विद्युत ऊर्जा है, इलेक्ट्रिसिटी है, विद्युत ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा है, और दूसरा है रसायन, मतलब रसायन यानी कि केमिस्ट्री, पदार्थों का विज्ञान। अब इसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? इन दोनों चीजों को अगर हम आधार माने तो कह सकते हैं यह संबंध है रासायनिक क्रिया से। किससे संबंधित है? ये रासायनिक क्रिया से। अब देखिए दो शब्द आपके पास आ गए, विद्युत ऊर्जा और रासायनिक क्रिया। रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत विद्युत ऊर्जा और रासायनिक क्रिया के मध्य संबंध का अध्ययन किया जाता है। अगर विद्युत रसायन को परिभाषित करूं तो क्या परिभाषा दूंगा, क्या लिख सकता हूं? रसायन विज्ञान की वह शाखा शाखा जिसके अंतर्गत, अब देखो परिभाषाएं भी लिखने आनी चाहिए, परिभाषा बनाने भी आना चाहिए, ताकि किसी के सामने अपनी बातें, अपनी भावनाएं कह सकें, यानी किसी प्रश्न का उत्तर दे सके। किसी ने पूछा भाई आप आज आप पढ़ के क्या आए हो, तो आप क्या जवाब दोगे? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, विद्युत रसायन पढ़ के आए। क्या मतलब होता है इसका? तो आप क्या बोलोगे? यहां पर तो कोई जवाब नहीं मिला है अभी तक, यहां पे जवाब मिला है, इसी बात को कहेंगे। तो क्या है? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत रासायनिक अभिक्रिया तथा विद्युत ऊर्जा के मध्य संबंध का अध्ययन करते हैं। अब के मध्य अंतर संबंध, का अध्ययन करते हैं। मतलब रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक अभिक्रिया और विद्युत ऊर्जा के बीच होने वाले संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यह कह सकते हैं कि विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं किसी रसायन में तो उसमें होने वाली रासायनिक अभिक्रिया, या कह सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया से विद्युत ऊर्जा का निर्माण। विद्युत धारा डाल रहे हैं तो रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, रासायनिक क्रिया से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न हो रही है। ये दोनों प्रक्रियाओं का हम अध्ययन करेंगे तो इसे कहा जाता है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। उस विज्ञान को इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कहा जाता है। यानी विद्युत विद्युत धारा प्रवाहित करने पर होने वाले रासायनिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है, रासायनिक अभिक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तो रसायन विज्ञान आपको क्लियर हो चुका है, बहुत आसान है। मेरे साथ आप लिखते जाइएगा, मेरे साथ अपनी नोट्स बनाते जाइएगा और आप हमेशा कहूंगा टेस्ट दिलाते रहिए। क्लास के बाद आपको टेस्ट मिलेगा तो उसके साथ भी रहिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है उसके साथ रहिएगा। आज क्या सीखते हो उसका पूरा टेस्ट दिला के देखना, एक एक चीजों का जवाब आप दे पाओगे। चलो साहब, अब बात करूंगा यहां पे विद्युत रसायन की परिभाषा। मैंने अभी बताया विद्युत रसायन की परिभाषा क्या, रासायनिक अभिक्रिया तथा विद्युत ऊर्जा के मध्य अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। अर्थात विद्युत धारा, अगर आप दूसरे तरह से भी लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर होने वाले रासायनिक परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। क्या बोला मैंने? यानी जब किसी पदार्थ में क्या किया जाता है, देखिए यह यहीं पर अगर हम बात करें इस तरह से कि आपने कई बार सुना होगा कि भाई ऐसे सोच लो, ये एक है नमक का विलयन, N A C L का विलयन है, और इसमें आपने दो धातु के प्लेट लगा दिए, रॉड लगा दिया, इसमें आपने विद्युत धारा प्रवाहित किया किसी सेल से, ये प्लस और ये माइनस। आप क्या देखोगे, जैसे विद्युत धारा प्रवाहित करते हो छह वोल्ट, बारह वोल्ट, मैं बारह वोल्ट लिख दें, चौबीस वोल्ट, जितना भी आप दे सकते हैं। अब एकदम ए सी वोल्टेज नहीं, डी सी, डी सी सेल लगाया हूं मैं यहां पे। तो ये विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो ये इलेक्ट्रो पॉजिटिव हो गया और ये इलेक्ट्रो निगेटिव हो गया। आप क्या देखोगे पता है, इस जगह से क्लोरीन गैस निकलने लगती है, इस जगह से क्लोरीन गैस निकलता है, इस जगह पर सोडियम धातु इकट्ठा होगा और पानी से रिएक्शन करके यहां पर N A O H का निर्माण होने लगता है। होता तो सोडियम धातु है लेकिन फाइनली वो पानी से रिएक्शन कर जाता है और N A O H बनेगा और हाइड्रोजन गैस मिलेगा। तो इस जगह पे गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस, तो ये जो प्रक्रिया होगा, अब ये पूरा रिएक्शन है, कैसे होता होगा, ये सारी चीजों को सीखना है हमको आगे जाकर के, लेकिन अभी विद्युत रसायन के मतलब को हम समझ सकते हैं। एक प्रक्रिया ये हुई। दूसरा है जैसे कि ये रिमोट है, आप देख रहे हैं इस रिमोट में आपने ये जो लगाए बैटरी, ये क्या चीज है? केमिकल का एक पुड़िया है, रसायनों का एक पुड़िया है, एक विशेष तरह से जमाया हुआ रसायन है। ये आपस में रासायनिक अभिक्रियाएं करते रहती हैं और विद्युत धारा उत्पन्न करते रहता है। तो यहां पर विद्युत धारा कब उत्पन्न होता है? जब रासायनिक अभिक्रिया होती है। यहां पे क्या किया हमने? विद्युत धारा प्रवाहित किया, रासायनिक अभिक्रिया हुई। रासायनिक अभिक्रिया से नमक किसमें परिवर्तित हो गया? देखो, नमक परिवर्तित हो गया क्लोरीन गैस में, सोडियम हाइड्रोक्साइड में और हाइड्रोजन गैस। तो नमक और पानी दो चीजों की रिएक्शन ये होने लगा है। तो किसने कराया ये रिएक्शन? ये इसने कराया, विद्युत धारा। अगर आपने ऐसे ही दो धातु डुबा दिए और नमक का विलयन रख दिए तो कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होगी, लेकिन आपने विद्युत धारा प्रवाहित करोगे तो रासायनिक अभिक्रिया होने लगेगी। इस तरफ क्लोरीन गैस निकलता है, इस तरफ से हाइड्रोजन गैस निकलता है। ये एक छोटी सी बात आपने देखा। चलो अब आगे बात करते हैं। तो क्या आपको इसकी परिभाषा मिल गया विद्युत रसायन का? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत रासायनिक अभिक्रिया और विद्युत ऊर्जा के आपस में संबंध का अध्ययन किया जाता है। यह परिभाषा मैंने आपको दे दिया। बात करूंगा सेल। यह शब्द आता है, सेल किसे कहेंगे? कई बार सुने होंगे सेल। कोई बच्चा अगर बताए तो जरूर, आपने सेल का मतलब क्या समझते हो, कोई बच्चा बता सकते हो तो जरूर बताओ, मैं आपको बिल्कुल साथ दूंगा। और ये सेल कितने प्रकार का होता है ये भी आपको बताऊंगा, दोनों तरह की बातें, दोनों का फिगर भी बना के दिखाऊंगा जिससे आपके दिमाग में ये चीजें क्लियर हो सके कि ये सेल होते क्या है, ये कैसे होते हैं, कैसे काम करते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। चलो, सेल, सेल को ऐसे परिभाषित कर सकते हो। आपने सेल में क्या देखा है बेटा? एक बर्तन ही तो होता है। बर्तन में यानी पात्र में कोई पदार्थ भरा होता है और उसमें कुछ इलेक्ट्रोड लगे रहते हैं, दो इलेक्ट्रोड रहते हैं, धन वाला ऋण वाला, ठीक है। इसमें या तो विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है या इनसे विद्युत धारा। तो यहां पर हमने ये जो देखा है ये एक सेल ही तो है। ये कैसा सेल है? जहां पर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक क्रिया हो रही है। मैंने आपको एक और सेल दिखाया, उसमें क्या होता है, रासायनिक क्रिया होती है तो विद्युत धारा उत्पन्न होता है। सेल वैसे दो प्रकार का पता चल गया, लेकिन इन दोनों प्रकारों के नाम भी लिखेंगे। आप अपने हिसाब से नाम लिख करके मुझे बता भी सकते हो। तो आप यहां पर क्या करोगे, नाम लिखोगे, ठीक है। बात बताऊंगा थोड़ी देर बाद। पहली बात बताना है, परिभाषित कैसे करोगे। जिस पात्र में विद्युत ऊर्जा एवं रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन कराते हैं उसे सेल कहते हैं। चलिए मैं यहां पर लिख देता हूं, परिभाषा हो गया क्या? जिस पात्र में में विद्युत ऊर्जा, जिस पात्र में विद्युत ऊर्जा एवं रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा को रासायनिक अभिक्रिया भी लिख सकते हो, अभिक्रिया, जिस पात्र में विद्युत ऊर्जा एवं रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन कराते हैं, क्या कहलाता है? सेल कहलाता है, उसे सेल कहते हैं। क्लियर हुआ? सेल क्या है बेटा? सेल दो प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। सेल दो प्रकार का देखने को मिलेगा। पहला, ये लिखने की जरूरत नहीं है पर मैं लिख देता हूं आपके सामने। पहला विद्युत रासायनिक सेल कह सकते हो, विद्युत अपघटनी सेल, दोनों प्रकार का बताता हूं। तो विद्युत रासायनिक सेल जो रिमोट कंट्रोल में लगा है, एक विद्युत रासायनिक सेल है। ये क्या होता है इसके डिटेल में बात करेंगे थोड़ी देर में। इसको electrochemical cell कहा जाता है, ठीक है। दूसरा सेल कौन सा होगा बताएं? विद्युत अपघटनी सेल, इसको कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो सेल एक्चुअली दो प्रकार का हुआ। सेल किसको कहेंगे? उस सिस्टम को कहेंगे, वो पूरी व्यवस्था को कहेंगे जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो रासायनिक अभिक्रिया होती है, या जिसमें रासायनिक अभिक्रिया होती है तो ऊर्जा उत्पन्न होता है। तो उस पात्र को ही हम सेल कहेंगे, सिर्फ सिर्फ उस बर्तन को नहीं कहेंगे, वो पूरा सिस्टम को सेल कहेंगे। तो सेल क्या हुआ? सेल हुआ जिस पात्र में विद्युत ऊर्जा एवं रासायनिक, विद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा से रासायनिक परिवर्तन या रासायनिक परिवर्तन से विद्युत ऊर्जा का निर्माण किया जाता है, उसे सेल कहते हैं। लंबा हो जाएगा इसलिए शॉर्ट में लिखा आपके पास।
काम की चीज जितना होना चाहिए उतना ही है। हाँ जी, चलिए हो गया, क्लियर है। तो ये है सेल। अब बात करते हैं सेल दो प्रकार का हुआ, विद्युत रासायनिक सेल, विद्युत अपघटनीय सेल। अब ये दोनों सेलों को हम स्पष्ट तौर पे समझें कि विद्युत रासायनिक सेल क्या होगा, विद्युत अपघटनीय सेल क्या होगा। चित्र भी बनाना है बेटा, कॉपी और पेन लेकर के बैठिए, बहुत जरूरी है। कॉपी और पेन लेकर के बैठिए जल्दी से, है ना। और स्केल और पेंसिल रबर है तो और अच्छी बात है, बात आपको अच्छे समझ में आएगा। तो चलें आगे बढ़ते हैं। सेल क्लियर है, दो प्रकार का हुआ। सेल में विद्युत रासायनिक सेल या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, इसके बारे में बात करते हैं। ये कैसा सेल है? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल किसको कहेंगे? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल यानी कि केमिकल रिएक्शन होगा और विद्युत धारा उत्पन्न होगा। वे सेल जिसमें रासायनिक अभिक्रिया को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है, यानी यहां रासायनिक अभिक्रिया होती है और विद्युत ऊर्जा का निर्माण होता है। तो दो तरह से परिभाषा लिखी जा सकती है, जरा देखिए क्या लिख सकते हैं। वे सेल जिसमें रासायनिक अभिक्रिया से, रासायनिक अभिक्रिया द्वारा लिख सकते हैं, अभिक्रिया द्वारा विद्युत ऊर्जा का निर्माण किया जाता है। क्या होगा? यहां पर रासायनिक अभिक्रिया होगी और विद्युत ऊर्जा का निर्माण होगा। जब तक मोबाइल का यूज कर रहे होते हो तो उसमें अंदर भरा हुआ बैटरी जो है उसके अंदर रासायनिक अभिक्रिया होती रहती है और विद्युत ऊर्जा का निर्माण करते रहता है। तो वो उस टाइम पे विद्युत रासायनिक सेल है। जिस समय उसे चार्ज करते हो उस समय वो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, क्योंकि वहां पर विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है और रासायनिक अभिक्रियाएं होती रहती हैं। तो चलिए मैं यहां पर जो लिखा हूं उसको एक शॉर्ट में और दे सकते हैं। तो शॉर्ट क्या होगा? ई केमिक, ई कैम मतलब क्या हुआ? केमिकल रिएक्शन या केमिकल एनर्जी, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का निर्माण होता है, ई इलेक्ट इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो एक शॉर्ट में लिखा मैंने कि केमिकल ऊर्जा से, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का निर्माण हो रहा है, केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तन हो रहा है। कुछ एग्जांपल मैं आपके सामने रखता हूं, उदाहरण बताता हूं मैं आपको, जिसके बारे में डिटेल हम लोग पढ़ेंगे। नाम शायद सुने होंगे पिछले क्लासेस में, गैल्वेनिक सेल, या वोल्टिक सेल या डेनियल सेल या आपने शुष्क cell, nickel cadmium cell, mercury cell आदि, ये सब इसका एग्जाम्पल है। हम इस सेल के बारे में इतना जानें कि यहां पर रासायनिक अभिक्रिया होता है और ऊर्जा का निर्माण होता है। हम सिर्फ सेल के प्रकारों के बारे में जानेंगे। कल की क्लास में इस सेल को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, कैसे विद्युत धारा का यह निर्माण करता है, यह आप समझेंगे कैसे यह विद्युत धारा का निर्माण करता है। लेकिन इसका सिर्फ एक फिगर बना के दिखा देता हूं कि इस जगह पे क्या हुआ है। मैंने क्या बताया आपको, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित किया जाता है। रासायनिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित किया जा रहा है? यहां पर विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा रहा है। इस सेल की विशेषता यह है। सिंपल यही बात याद रखिएगा, विद्युत रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत का निर्माण, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का निर्माण। अब देखिए कुछ एक मैं गैल्वेनिक सेल का एक छोटा सा फिगर बनाता हूं, सिर्फ चित्र बना रहा हूं आज, है ना, बाकी जाकर के हम इसके डिटेल पढ़ेंगे। इसमें दो पात्र होते हैं। एक्चुअली किसी भी सेल को जब जाके देखोगे जिसमें विद्युत धारा उत्पन्न होता है, उसके अंदर इस तरह से बनाया जाता है कि दो अलग अलग पात्र है। यहां तक कि आप छोटे छोटे पेंसिल सेल देखते हैं या रिमोट वाला सेल देखते हैं तो उसके अंदर भी ऐसा होता है, पर वो इतनी स्पष्ट तौर पे आपको इसलिए नहीं दिखाई देता क्योंकि एकदम बारीक पेपर लगा होता है उसमें बीच में, वो पेपर की वजह से आप नहीं देख पाते उसे। चलिए साहब, फिलहाल मैं यहां पर यह कहूंगा कि बस इतना ही याद रखेंगे, इसमें दो पात्र होते हैं। कल की क्लास में डिटेल होगी बेटा इसकी। दोनों पात्र में अलग अलग पदार्थों का विलयन होता है। इस जगह पर हमने zinc sulphate H Z N S O four aqueous solution है, ए क्यू मतलब जलीय विलयन। यहां पर मैंने रखा है कॉपर सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन, ए क्यू मतलब विलयन है बेटा, जलीय विलयन। इसमें जिंक सल्फेट के विलयन में जिंक धातु डुबा दिया गया है, कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर धातु डुबा दिया गया है।
और ये दोनों विलयन को एक यू आकार की नली जिसको कहते हैं यूट्यूब लगा दिया गया। इस यूट्यूब के अंदर भरा हुआ है एक जेल जिसमें कुछ आयनिक पदार्थ हैं जैसे पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम नाइट्रेट, ये होता है। तो ये है, इसको कहते हैं लवण सेतु। देखें यहां पर ये इलेक्ट्रोड जो है ये नेगेटिव होगा और ये धन विद्युत धारा उत्पन्न करेगा। बस ये ये ऋण विद्युत धारा उत्पन्न करता है, ये धन विद्युत धारा उत्पन्न करता है। कैसे काम करता है इसके बारे में बात करेंगे ना हम कल, पूरी डिटेल में बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो बेटा ध्यान रखिएगा, यहां पर इसका ऋण वाला भाग जो है एनोड है। अब आपको झटका लगेगा, इसके बारे में भी बात करूंगा मैं आगे जाकर के, छोटी सी बात जो मैं आपको समझाने वाला हूं, ध्यान रखिएगा। यहां पर यह कैथोड का काम करता है। बेटा एनोड और कैथोड का मतलब अगर आप जानना चाहो तो मैं आपको बता दूं, धन और ऋण से नहीं है। ध्यान रखिएगा, मेरी बात सुनो ध्यान से, एनोड या कैथोड धन या ऋण से नहीं है, यह है ऑक्सीकरण और अपचयन से संबंधित है। एनोड और कैथोड शब्द जो है धन और ऋण से नहीं है, यह ऑक्सीकरण और अपचयन शब्द से संबंधित है, यह बात ध्यान रखिए। तो एनोड किसे कहेंगे, देखिए ध्यान रखिए, एनोड कहेंगे जिस इलेक्ट्रोड पर जिस इलेक्ट्रोड पर पर ऑक्सीकरण होता है, एनोड है। कैथोड क्या है याद रखना, बस ध्यान रखना। तो एक्चुअली यहां पर क्या होगा, जिंक इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीकरण होता है और माइनस चार्ज उत्पन्न होता है, यहां पर यहां पर इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होता है, इसीलिए इसको एनोड कहा गया है क्योंकि यहां पर ऑक्सीकरण हो रहा है, धन या ऋण की वजह से नहीं है। ध्यान रखना, निन्यानवे परसेंट बच्चे इसी बात पे अड़े रहते हैं कि धन वाला इलेक्ट्रोड एनोड है, ऋण वाला इलेक्ट्रोड कैथोड है। वो विद्युत अपघटनी सेल में होता है, जिसके बारे में भी थोड़ी देर में बताऊंगा। यह विद्युत ऊर्जा का निर्माण करने वाला सेल है, रासायनिक अभिक्रिया होगी, विद्युत ऊर्जा का निर्माण होगा। यहां पर ऋण वाला एनोड है और कैथोड धन वाला होगा। ये एक छोटी सी बात पे ध्यान दें, आगे वाले जब पढ़ाऊंगा ना तो उसमें आप देखेंगे उल्टा होगा विद्युत अपघटनी सेल में, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। फिलहाल देखिए, जिस इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीकरण होगा, अब यहां पर क्या बोलूंगा, कैथोड किसको बोलेंगे, बोलो। जिस इलेक्ट्रोड पर पर अपचयन होता है, ये कैथोड है। तो एनोड और कैथोड को आपको पहचानना है, वो आगे जाकर के पहचानोगे। अब ऑक्सीकरण और अपचयन को पढ़ना जरूरी हो गया है इस विज्ञान में, ये बात भी है। तो आगे जाकर के मैं, और कुछ बच्चे जो यहां पर है बता सकते बेटा किन बच्चों को रेडॉक्स अभी तक समझ में नहीं आया है, ऑक्सीकरण किसे कहते हैं, अपचयन किसे कहते हैं, जो बच्चे नहीं जानते बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में अभी कमेंट करें या चैट में चैट कर दें ताकि मैं अभी ऑक्सीकरण और अपचयन को बता सकूं। बिल्कुल मुझे बताओ, ठीक है। रतन जी जरूर बताइएगा मुझे कि बच्चे कौन कौन बच्चे पूछ रहे हैं कि ऑक्सीकरण क्या है, अपचयन क्या है, तो मैं उनके लिए अभी छोटी सी बात पढ़ाऊंगा, क्योंकि ऑक्सीकरण और अपचयन नहीं जानेंगे तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ना आसान नहीं है। एक बात और बोलना चाहूंगा कि विलयन, इससे पहले वाला जो चैप्टर है विलयन, विलयन को जानना जरूरी है, क्योंकि वहां पर आपने मोलरता मोललता पढ़े हैं, वहां पर मोल पढ़े हैं, वहां पर न्यूमेरिकल किए हो, वो सारी चीजें आपको फायदा पहुंचाएगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, यानी विद्युत रसायन में। तो इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो देखिए आपने ये चीज देखा, फिलहाल देखिए हमने क्या देखा, विद्युत रासायनिक सेल क्या है ये समझ में आ गया, और विद्युत रासायनिक सेल का मैंने एक चित्र बना दिया है जिसके डिटेल हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, बहुत जरूरी है। पहली इसके इतनी जानकारी जरूरी था, विद्युत रसायन क्या है, सेल क्या है, सेल के प्रकार में एक प्रकार हमने देखा, और हमने यह भी जान लिया कि एनोड किसे कहते हैं, कैथोड किसे कहते हैं। धन या ऋण से संबंध नहीं है, ध्यान रखना इस बात को मैं बार बार आपको बता रहा हूं। चलिए भाई अब आगे चलता हूं। अगला है विद्युत अपघटनीय सेल, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। यहां पर क्या हुआ, रासायनिक अभिक्रिया द्वारा विद्युत ऊर्जा का निर्माण होता है। यहां पे क्या होगा बोलो, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक अभिक्रिया होगी। तो देखते हैं वे सेल, मैंने क्या बताया शॉर्ट में, क्या बोलूंगा इसको, E electricity to E chemical reaction, यानी कि विद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा का निर्माण, विद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा का निर्माण, यानी कि विद्युत रासायनिक अभिक्रिया से रास, क्या बोला मैंने यहां पर, क्या बोला मैंने, देखो विद्युत अपघटनीय सेल है भाई ये, तो यहां पे क्या होने वाला है, विद्युत ऊर्जा को हम रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करेंगे। तो हम यहां पर बढ़िया से परिभाषा लिख रहे हैं, वे सेल जिसमें विद्युत ऊर्जा से रासायनिक अभिक्रिया कराई जाती है। इसको और दूसरी तरह से लिख सकते हैं, वे सेल या वे सेल जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक अभिक्रिया होता है, क्या कहलाएगा? विद्युत अपघटनी सेल कहलाता है। अब इसी चीज में कुछ एग्जाम्पल की बात होता है तो इस एग्जाम्पल को आप कुछ इस तरह से देखिए हो, देखो क्या होगा उदाहरण। मुझे लगता है कि ये लाइन से आपको पूरी बात क्लियर हो चुका होगा कि विद्युत अपघटनी सेल किसको कहेंगे। ऐसा सेल जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो रासायनिक ऊर्जा सॉरी रासायनिक अभि, अभिक्रिया होगी, विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो रासायनिक अभिक्रिया होगी। उदाहरण बताऊंगा, चित्र बना दूंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। फिलहाल यहां पर कुछ उदाहरण लिख देता हूं। आपने सोडियम धातु प्राप्त करने का डाउन सेल पढ़े होंगे आप लोग, Down cell, Nelson cell, Solvay trough, Solvay trough cell, Castner Kellner cell, बहुत सारे सेल आदि। क्या होता है इसमें? मैंने एक एग्जांपल अभी थोड़ी देर पहले बताया था। क्या एक पात्र, इसमें दो अलग अलग पात्र लेने की जरूरत नहीं पड़ता है, यहां पर सिर्फ एक ही पात्र होता है, उसके अंदर रिएक्शन हो जाता है। तो जरूर देखें, ये लीजिए, इसमें हमने डाला यहां पर इस तरह से, यह है विलयन। क्या विलयन है? चलो चित्र आप बना के दिखा सकते हो क्या, कैसा होगा? अभी थोड़ी देर पहले बनाया था मैंने, जल्दी बताइए। तो आपने यहां पर जो देखा, बताओ क्या हो सकता है? हो सकता है, याद हो गया? चलिए कुछ नहीं है, एक विलयन होगा या गलित होगा। यहां पर कोई भी एक पदार्थ का विलयन आप ले सकते हैं। क्या मैंने लिया यहां पर N A C L का विलयन का गलित ले लिया। चलिए, या तो आयनिक पदार्थ का गलित अवस्था होगा या आयनिक पदार्थ का जलीय विलयन होगा। क्या क्या बोला बोला बताओ तो। कोई विद्युत अपघट्य होना चाहिए, यानी आयनिक पदार्थ होना चाहिए। विद्युत अपघट्य किसको बोलते हैं बेटा? जिसको जल में घोलने पर आयनों में टूट जाता है वो विद्युत अपघट्य कहलाता है। नमक, नमक को पानी में घोलने पर धनायन ऋणायन में टूट जाता है। नमक को पिघलाएंगे तो धनायन ऋणायन बना लेता है। ये सब विद्युत अपघट्य है या जल से संबंधित है ना विद्युत अपघट्य। इसमें हमने दो धातु के रॉड लगा दिए, यानी ऐसा ऐसा स्टिक, ऐसा रॉड, ऐसा माध्यम जो विलयन में विद्युत धारा को प्रवाहित कर सके। ग्रेफाइट भी लगा सकते हैं। अब इसमें हम सेल लगा देते हैं। ये है सेल, यानी बैटरी, विद्युत सोर्स, विद्युत स्रोत, ये विद्युत स्रोत है। मैं सेल भी लिख सकता हूं इस जगह पे। हमने कैसा सेल लगा दिया? ये विद्युत रासायनिक सेल लगा, ये वाला विद्युत स्रोत है। सेल से इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया गया तो ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बन गया, ऋण से जुड़ा हुआ है तो ऋण हो गया। यहां पर ये एनोड बोला जाता है इसको, यहां पर धन वाला एनोड होगा, जबकि विद्युत रासायनिक सेल में धन वाला कैथोड कहला रहा था। ध्यान दीजिएगा इस बात का। और यहां पर ये कैथोड होगा।
बस एक छोटी सी जानकारी जरूर देना था मुझे इसमें, बाकी इसकी पूरी डिटेल जो होगा आगे जाकर के क्लासेस में होगा, आपके डिमांड पर और आपके इंटरेस्ट पर, क्योंकि जितना इंटरेस्ट लोगे पढ़ाई पे उतना ही चीजों को समझाया जाएगा। तो चलिए बात करते हैं यहां पर इन चीजों के बारे में। विद्युत अपघटनी सेल, वे सेल जिसमें विद्युत ऊर्जा से रासायनिक अभिक्रिया कराई जाती है, विद्युत रासायनिक सेल कहलाता है। विद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा यानी विद्युत अपघटनी सेल कहलाता है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहलाता है। अब ये तो हो गया, कैसे इसमें रिएक्शन होता होगा, क्या होता होगा, इन सारी बातों को जानने के लिए एक शब्द का जानकारी बहुत जरूरी है, ऑक्सीकरण और अपचयन यानी रेडॉक्स की। आप में से सारे बच्चे इस बात का ध्यान दें। मैंने पूछा था थोड़ी देर पहले कि कितने बच्चों को ऑक्सीकरण और अपचयन का मतलब नहीं जानते हैं, तो काफी बच्चों ने लिखा था सर समझा दीजिए। मैं आपको इसके बारे में कहूंगा, सबसे डिटेल में अगर पढ़ना है तो इलेवेंथ की क्लास में जाकर के पढ़िएगा, इलेवेंथ का चैप्टर नंबर एट रेडॉक्स में, और मैंने उसके वीडियोस दिए। और दूसरी बात है कि मैंने basic zero level basic chemistry में भी इसके बारे में जानकारी दिया, लेकिन अभी मैं कुछ जानकारी आपको दे देता हूं थोड़े शॉर्ट में, लेकिन पूरी जानकारी रहेगी। इसके लिए कोई आ, मतलब ऐसा नहीं होगा कि आप नहीं समझ पाएंगे, तो मैं शॉर्ट में दो बातें समझाऊंगा तो आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा। लेकिन उससे पहले दो बातें और कहूंगा। बेटा, जो पढ़ रहे हो अभी उन सब का आपको टेस्ट दिलाना चाहिए, रेगुलर दिलाना चाहिए। इससे क्या होगा, हो सकता है शुरुआत में कोई भी क्वेश्चन आपसे ना बने, हो सकता है आपको यह एहसास हो कि एक्चुअली पढ़ना क्या है। तो सबसे बड़ी चीज है कि आपको पढ़ना क्या है वो पता चल जाएगा। सबसे बड़ी बात पता चल जाएगा खुद के बारे में कि आपने जो पढ़ा है, जो समझाया गया है, उसको अपने दिमाग में कितना आत्मसात करते हो, कितना आप समझ पाते हो, और इस आधार पे आप अपनी मेहनत को सही दिशा ले जा सकते हो। तो इसलिए टेस्ट दिलाओ। इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वो उस पहले लिंक को आप क्लिक करोगे तो आपको टेस्ट ओपन हो जाएगा और टेस्ट दिलाते जाइए। रतन जी का एक बार उस लिंक को चैट में दे दो अभी, ताकि वो बच्चे देख सकें, और चैट में भी आ जाएगा और कमेंट में भी एक बार डाल दो एक तो ऊपर में, तो बच्चों को ये उसमें पता चल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में तो है ही, ठीक है, और कमेंट वगैरह में भी आप देख लीजिएगा, और क्या बोलते हैं चैट में भी अभी आ रहा है, देख लीजिए। चलिए साहब, रेडॉक्स। रेडॉक्स दो शब्दों से बना हुआ है, एक है रिडक्शन, रिडक्शन को कहते हैं हिंदी में अपचयन, और ऑक्सीडेशन को कहते हैं ऑक्सीकरण।
तो अपचयन और ऑक्सीकरण दो शब्द हमारे पास हैं, क्या हम इन्हें समझना चाहते हैं? देखो बेटा, ऑक्सीकरण को हो या अपचयन हो, ऑक्सीकरण का उल्टा है अपचयन, इतना ध्यान रखिएगा। सिर्फ ऑक्सीकरण भी समझ जाएंगे ना एक बार में तो सब कुछ आसान हो जाएगा। मैं कोशिश करता हूं एक ही चीज के आधार पर सारी चीजों को समझाऊं। बेटा कई कई तरह की परिभाषाएं आपको देखने को मिलता है, ऑक्सीकरण की भी और अपचयन की भी। जितनी ज्यादा उलझोगे उतना दिमाग फिरेगा, उससे अच्छा कि कुछ कम शब्दों में ऑक्सीकरण को समझ लो, आपके लिए आसान हो जाएगा। चलो मैं आपको बताता हूं, मैं ऑक्सीकरण शब्द का को समझाता हूं क्या है ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण को दो तरीके से मैं लिख दे रहा हूं, या तो आप इसे कह लो ये इलेक्ट्रॉन दान करना, मतलब कोई भी पदार्थ अगर अपना इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है तो ऑक्सीकरण हुआ। इलेक्ट्रॉन निकालने का मतलब क्या होता? कोई इलेक्ट्रॉन दान कर दिया, सोडियम है, इलेक्ट्रॉन दान किया तो क्या हुआ? धनावेश में वृद्धि। तो इसको हम दूसरे तरह से कह सकते हैं या धनावेश में वृद्धि। फिर कभी नहीं भूलोगे आप, दोनों का मतलब एक ही है। जैसे कोई एक तत्व है M, उसने अपने से एक इलेक्ट्रॉन अलग कर दिया, इसने इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो दो बच क्या गया, M plus. Reaction लिखने समझने होंगे आपको। कई ऐसे बच्चे जिसको रिएक्शन का मीनिंग ही नहीं समझ में आता, यार छापना बस तो है, कितना छापोगे यार, बोलो, जितना छापोगे, जितना आप सिर्फ लिख के या रट्टा मार के जाओगे उतना ही आपका बिगड़ेगा। इस जगह पे हुआ क्या है भाई, M ने इलेक्ट्रॉन अलग कर दिया अपने से, बन गया M plus. Sir कहां निकला इलेक्ट्रॉन, और इसको जोड़ोगे तो ये बन जाएगा, बोलो M is equal to electron plus M plus, या electron plus electron minus plus M plus is equal to M। यहां पे क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन जुड़ा तब M बना।
यानी जितनी ज्यादा, यहां पर दोनों शब्दों पे, इस शब्द पे ध्यान देना, बाकी कहीं पर कोई कंफ्यूज नहीं होना यार। कंफ्यूजन जो है तब होता है जब बच्चा पढ़ता नहीं है। कंफ्यूजन तब होता है जब आप मेहनत को छोड़ करके सिर्फ ये यार वो समझाया नहीं यार मुझे समझ में नहीं आया, उसने समझाया मुझे समझ में नहीं आया। यार ब्लेम छोड़ो, समझने की कोशिश करो, थोड़ा सा रुको, थोड़ा सा धीरज रखो, आपको हर चीज समझ में आएगा। चलो भाई देखते हैं क्या है। इन्होंने एक इलेक्ट्रॉन अलग किया, एम था पहले, इलेक्ट्रॉन मैंने निकाल दिया, नया चीज बन गया एम प्लस। ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकालता, दो इलेक्ट्रॉन निकालता तो दो बार प्लस आ जाता। जैसे ये भी देखो, एक एम है और इसने एक इलेक्ट्रॉन और निकाल दिया तो एम प्लस टू आ गया, दो प्लस हो गया। मतलब जितनी बार इलेक्ट्रॉन निकलते जाएगा उतने ही प्लस चार्ज बढ़ते जाएगा। यह क्रिया जो है इलेक्ट्रॉन दान करना कहलाएगा। या इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी थी, कोई भी आवेश नहीं, मतलब शून्य था, शून्य से धन एक हो गया, धन आवेश में वृद्धि हो गई, ये ऑक्सीकरण है। उदाहरण, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दान कर दिया, सोडियम बन गया Na plus. Fe electron दान कर दिया, दो इलेक्ट्रॉन दान किया, Fe two plus हो गया। अब सर कौन सा कौन कितना इलेक्ट्रॉन दान करने का मुझे कैसे पता? आपको कुछ नहीं करना है यार, आप, आप इस जगह चक्कर मत काटिए। आप ये भी समझना, ओनली ये समझना है कि ऑक्सीकरण का मतलब क्या है। यहां पे इसने एक ही इलेक्ट्रॉन क्यों दान किया, इसमें ये उलझ गए ना आप, सक्सेस क्यों नहीं हो पा रहे हो? क्योंकि आप जो चीज बताया जा रहा है उसको ध्यान से ना समझ करके ना सीख करके आप उस जगह पे उलझ रहे हो, उस चीज को क्वेश्चन बना रहे हो, उस जगह उस चीज को डाउट बना रहे हो जिसकी अभी जरूरत नहीं है। वो जरूरतें पूरा करेंगे आपके शिक्षक, वो जरूरतें करेंगे जब आप प्रैक्टिस करते जाओगे, आपको पढ़ाते जाएंगे तो क्लियर होते जाएगा हर चीज कि कौन कितना इलेक्ट्रॉन दान करता है, कैसे होता है। ये भी तो कुछ बच्चे बोले सर ये कितना इलेक्ट्रॉन दान करता कैसे पता चला, आप तो दो दान कर दिए। भैया आप सिर्फ ये समझना है कि एक हो दो हो जो भी है, ये समझना, ये इतना ही समझना है कि इलेक्ट्रॉन दान करना ही ऑक्सीकरण है, क्योंकि ऑक्सीकरण को पढ़ रहे हैं हम लोग। हम ये नहीं पढ़ रहे हैं कि ये ये पदार्थ कितना दान करेगा, वो पदार्थ कितना दान करेगा, ये हम पढ़ ही नहीं रहे हैं, समझ रहे हैं ना। दूसरी बात, एफ ई टू प्लस है, एक इलेक्ट्रॉन दान कर दिया हुआ, मतलब क्या हुआ, ऑक्सीकरण संख्या बढ़ रहा है। देखो दो से तीन हो गया, तो ऑक्सीकरण संख्या बढ़ना यानी धनावेश में वृद्धि, ये कहलाता है <coughs> ऑक्सीकरण। Cl minus है, एक इलेक्ट्रॉन दान कर दिया, Cl बने, तो देखो माइनस कम हो गया, माइनस इलेक्ट्रॉन रखने की वजह से था, Cl के पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा था, क्लोरीन के पास, तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन दान कर दिया, निकाल दिया, Cl electron निकल गया, Cl बन गया। तो देखो माइनस वाला कम हो जाता है लेकिन धन वाला बढ़ता है। तो ऑक्सीकरण संख्या का बढ़ना, इसको हम दूसरे रूप में लिखते हैं ऐसे, ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि। एक ही बात है सब, कोई भी एक चीज पकड़ो, ये ये या ये, यही है ऑक्सीकरण। इलेक्ट्रॉन दान करना, इलेक्ट्रॉन की हानि भी बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन मुक्त करना भी बोलते हैं। तो यार एक ही शब्द को कई कई तरह से बोल बोल के बहुत सारा लिखा हुआ, अगर नोट्स देखते हो, कई ऐसे नोट्स आप देखते हो जिसमें एक ही बात को कई कई तरह से लिखा है, तो आप उसमें बोलते हो यार कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन तब होता है जब आप एक छोटी सी बात को नहीं पकड़ते हैं, सबको पकड़ने की कोशिश करते हैं, चाहे ये पकड़ो चाहे ये पकड़ो चाहे ये पकड़ो, बस इसका उल्टा समझ लो, अपचयन है। क्या है होगा अपचयन? अगर मैं बोलूं तो यहीं पर समझा देता हूं अपचयन क्या होगा। चलो बताओ, अपचयन मतलब क्या हुआ? अगर इस तरह से बोलना चाहिए तो क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना, इलेक्ट्रॉन दान करना, इलेक्ट्रॉन की हानि हुआ, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना, इलेक्ट्रॉन का लाभ हुआ, इस तरह के शब्दों का उपयोग करते हैं। इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति भी कह सकते हैं। जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तो उसके ऋण आवेश में वृद्धि होगी, ऋण आवेश में वृद्धि, ऋणावेश में वृद्धि को ऑक्सीकरण संख्या के बढ़ते नहीं बोलते, उसको घटते हुए क्रम बोला जाता है, है ना। तो इसको उल्टा भी बोल सकते हैं। तो अगर मैं यहां पर कहूं M ने इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया तो M minus हो गया, इस बात को आधार मान करके ऐसे भी कह सकते हैं सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन, अच्छा मैं यहां पर क्लोरीन से स्टार्ट करता हूं, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे तो क्या बन जाएगा? Cl minus, ये अपचयन है। Fe three plus एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे, यानी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे तो ये Fe एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तीन प्लस है तो दो ही प्लस बचेगा, टू प्लस, ये अपचयन है। Fe two plus दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके अपना पूरा आवेश खो जाएगा, क्योंकि जितना इलेक्ट्रॉन दान किया था उसको तो मिल गया, फिर उदासीन हो गया। ये सब अपचयन है। तो अपचयन क्या है, ऑक्सीकरण क्या है, ये जानना बहुत जरूरी है, तब आपके लिए आसान हो पाएगा।
कुछ ही दिन पहले मैंने आप सबको ये सब में जरूरत पड़ेगी करके, देखिए ये क्लियर हो गया ना, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, कुछ ही दिन पहले मैंने आपको ऑक्सीकरण संख्या निकालना सिखाया था, ठीक है। तो सारे बच्चों को आता होगा, लगभग बच्चों को आता होगा ऑक्सीकरण संख्या निकालना। तो सिंपल कुछ चीजों को याद रखें तो अपना काम चल जाता है ऑक्सीकरण संख्या निकालने में, ठीक है। चलो मैं यहां पर एक क्वेश्चन देता हूं। ऑक्सीकरण संख्या बच्चे ट्वेल्थ में बेटा, ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए बेसिक क्लास भी मैंने कुछ दिन पहले लिया था, आप पीछे जाके देखो, वहां पर मैंने समझाया है। और आज ऑक्सीकरण संख्या समझाना जरूरी नहीं है मेरे हिसाब से, लेकिन हां अगर आप डिमांड करते हो तो बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, उसका बताइएगा इसका ऑक्सीकरण संख्या कितना होगा। चलो बताओ कैसे निकालते हैं, बता दूंगा थोड़ी देर में, जस्ट थोड़ा सा धीरज रखोगे तब होगा। यह प्रश्न है कि भाई K M N O four में एम एन की ऑक्सीडेशन नंबर कितनी होगी, ऑक्सीकरण संख्या आपको बताना है कितना होगा, कैसे निकालोगे? चलो ट्राई करो, मैं देखना चाहता हूं आपका चैट देख रहा हूं जब तक, बताइए जल्दी से। चलिए हो गया, कुछ नहीं करना है, बिल्कुल सिंपल कुछ बातों को याद रखना। देखो ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए इस बात का ध्यान रखना, याद रखें फर्स्ट ए समूह के जितने भी तत्व उसकी ऑक्सीकरण संख्या होगा प्लस वन, यानी hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इन सब की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी? शून्य होगी, नहीं सॉरी एक होगा, प्लस वन होगा। यहां पर पोटेशियम है, इनका ऑक्सीकरण संख्या कितना है? एक। चलो मैं सीधा डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूं, कुछ नहीं करना बेटा, ट्वेल्थ है, आपको कोई पूछेगा नहीं एग्जाम में कि ऑक्सीकरण संख्या कैसे आप निकाल के दिखाइए, इलेवेंथ का पार्ट था, लेकिन ट्वेल्थ में जरूरत पड़ेगी आपको ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करने के लिए। ट्वेल्थ में जरूरत है इस चैप्टर में, पी ब्लॉक एलिमेंट्स में, डी ब्लॉक एलिमेंट्स में, और जरूरत पड़ने वाला है उपसंयोजी रसायन में। इस इस तरह तीन जगहों पर जरूरत है। आप मुझे कमेंट में भी बताइएगा कि ऑक्सीकरण संख्या आपको क्या सीखना है, और दोबारा मैं सिखा दूंगा कुछ एक क्लासेस में। नेक्स्ट क्लास में आपको गैल्वेनिक सेल पढ़ाऊंगा, ये ध्यान रखना, उसको थोड़ा पढ़ के आइएगा। लेकिन बिना ऑक्सीकरण संख्या कैलकुलेट करे बगैर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, ये भी बता देता हूं, ये बहुत जरूरी है।
इसलिए आप पहले इन बातों को समझ लो। तो कितना हुआ, तो K की ऑक्सीकरण संख्या, K की ऑक्सीकरण संख्या, Mn की ऑक्सीकरण संख्या और चार ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्याओं का योगफल, इसमें जो कितना आवेश दिया है, कोई आवेश नहीं है, यानी कि शून्य के बराबर है। तो K की ऑक्सीकरण संख्या में पता चल गया है, देखो प्लस वन, ये वन हो गया, प्लस इसकी ऑक्सीकरण संख्या में पता हो गया है प्लस वन, इसकी ऑक्सीकरण संख्या को हमको ज्ञात करना है, X लगा दिए। ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या बेटा याद रखना सातवां ए ग्रुप यानी कि सेवनटीन समूह के तत्व की ऑक्सीकरण संख्या होता है माइनस वन, यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। और ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू। बस इतना ही याद रखो यार, ज्यादा लफड़े करने की जरूरत नहीं है, ज्यादा टेंशन लेके चलते हो ना, टेंशन को कम कर दिया, पूरा उतार दिया मैंने आपका टेंशन। तो इसका हमने K की ऑक्सीकरण संख्या plus one plus M N की ऑक्सीकरण संख्या कितनी, X जोड़ दिया, प्लस ऑक्सीजन का कितना बताया माइनस टू, माइनस टू, और ये चार ऑक्सीजन का है into four is equal to total पर कोई चार्ज है, कोई आवेश है नहीं है, मतलब शून्य है, ये शून्य। अब बताओ ये प्लस वन यानी वन प्लस एक्स, ये चार दूनी आठ माइनस आठ, तो ये हो गया minus eight is equal to zero, तो ये हो गया one minus eight is equal to कितना हुआ minus seven is equal to zero, तो x is equal to हुआ प्लस सेवन, यानी कि यहां पर एम एन की ऑक्सीकरण संख्या प्लस सेवन हमें प्राप्त हुआ। बहुत सारे प्रैक्टिस करने पड़ेंगे इसके लिए, लेकिन आप पूरी मेहनत करिए। मेरा स, ये सलाह है कि जब तक आप ऑक्सीकरण संख्याओं के लिए प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक नहीं हो सकता कुछ भी, ठीक है, इस बात का ध्यान देंगे। चलिए बताएंगे। तो हो गया बेटा, ऐसे ही दूसरे चीजों में ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात कीजिएगा, बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, अभ्यास जरूर करना। अब देखते हैं क्विज। एक ये क्विज है, क्लास के अंदर क्विज है, और एक टेस्ट और होगा जिसको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उसमें जाकर के आप टेस्ट दिलाइएगा, आपके कितने मार्क्स आते हैं मुझे जरूर बताइएगा अगले क्लास में, लेकिन हाँ ये क्विज जरूर करिए। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है, इसमें क्या समझेंगे बताएंगे। एक विद्युत अपघटनी सेल में विद्युत धारा, हमने विद्युत अपघटनी सेल देखा है, उसमें विद्युत धारा क्या होगा बताएंगे।
विद्युत धारा ए बाह्य परिपथ में कैथोड से एनोड की ओर प्रवाहित होती है, बी बाह्य परिपथ में एनोड से कैथोड की ओर बहती है, सी भीतरी भीतरी कैथोड से एनोड की ओर प्रवाहित होती है, डी परिपथ एनोड से कैथोड की ओर प्रवाहित होती है। यार सच में क्या होगा बताएंगे। पहली बात तो है कि आप विद्युत अपघटनी सेल देखें क्या होता है। चलो, विद्युत अपघटनी सेल मतलब एक ऐसा सेल जिसमें कोई आयनिक पदार्थ होता है, विद्युत अपघट्य का विलयन होता है। दो धातु के इलेक्ट्रोड होते हैं, चालक होते हैं। एक सेल से विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। ये प्लस इलेक्ट्रोड माइनस, ये सेल है तो ये प्लस का प्लस हुआ, माइनस का माइनस हुआ। आपको पता है इसमें धन वाले को एनोड कहा जाता है, ऋण वाले को कैथोड कहा जाता है। ठीक है, अब बताओ जब फिजिक्स पढ़ते हो तो सेल से विद्युत धारा, इलेक्ट्रॉन की बहाव की बात नहीं कर रहा हूं, इलेक्ट्रॉन की बहाव की बात नहीं चले, विद्युत धारा की। तो इस सेल से विद्युत धारा इधर से निकलता है, इधर जाता है, तो इसके अंदर आएगा, माइनस है तो अपनी तरफ खींचता है, तो ऐसा है। तो क्या हुआ बताओ, विद्युत धारा का प्रवाह जो है कैथोड से एनोड की ओर है, कैथोड से एनोड की ओर प्रवाहित हो रहा है भैया। बाहर सेल के अंदर होगा इसको आंतरिक बोला जाता है, बाहर बोलते हैं तो ये, तो विद्युत धारा किधर प्रवाहित हो रहा है, कैथोड से एनोड की ओर। ए ऑप्शन राइट है आपका। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन कैथोड पर अपना आवेश खो देता है? फिर वही विद्युत अपघटनी सेल वाली बात हो गई। कैथोड पर अपना आवेश खो देता है, अपना आवेश खत्म कर देता है। तो इसके बारे में तो डिटेल होने वाली है, पर फिर भी अपनी तरफ से क्या जवाब है भाई, इतने सालों से पढ़े हो तो कुछ तो जानते होगे, जवाब दो। ए है आयन, बी है धन आयन, सी है ऋण आयन और डी है ऋण आयन व धन आयन दोनों। फिर वही बात भाई, एक पात्र बनाओ, विद्युत अपघटनी सेल है इसमें, और विद्युत धारा प्रवाहित करते हो, धन ऋण, विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है सेल से, बाहर के सेल से। ये एनोड है आपको पता है और ये कैथोड है आपको पता है। इसके अंदर होता है Na plus और Cl minus, ऐसे मान लेते हैं। धन इलेक्ट्रोड की तरफ ऋण वाला आयन आएगा और ऋण इलेक्ट्रोड की तरफ धन वाला। तो कैथोड, तो क्या लिखा है, कैथोड पर, कैथोड है ऋणात्मक तो धन आयन यहां पर जाएगा। बी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। विद्युत रासायनिक तुल्यांक की इकाई है क्या है? ग्राम एम प्रति एम्पियर, ग्राम कुलाम, ग्राम प्रति कुलाम, ग्राम एम्पियर एंड ग्राम, ये कुलाम ग्राम। बेटा यहां पर अगर आप पहली बार सुन रहे हो तो ग्राम कुलाम होगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, क्योंकि इसके बारे में जानकारी आगे मिलेगी, तो यहां पर तो एक नया क्वेश्चन हो गया, नए टाइप का क्वेश्चन हो गया, तो कुछ एडवांस क्वेश्चन भी हो सकते हैं आपके लिए, ये बात ध्यान रखेंगे। तो भाई एक ही बात कहूंगा, आप हमारे साथ रेगुलर बने रहिए और सीखते रहें केमिस्ट्री और अच्छे से सीखें। और सारे सब्जेक्ट भी हमारे चैनल के साथ हो रहे हैं, तो सभी क्लासेस आप देखिए। और भाई ध्यान रखना, आप जितना मेहनत करोगे हमारे साथ, हम उतना ही मेहनत करेंगे आपके साथ। आप हमारे साथ रहिए, रेगुलर रहिए, लेकिन टेस्ट जरूर दिलाइए जल्दी से जा करके उस लिंक पर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे पहले है। धन्यवाद, thank you, thank you very much.